13 फरवरी को MP Board का गणित का एग्ज़ाम है और उसमें आज मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत ही सीक्रेट रिक्त स्थान। जी हाँ बच्चों, आप इसको ज़रूर अच्छे से देख के जाइएगा और इनके आंसर प्राप्त करके जाइएगा। हो सकता है कि यही रिक्त स्थान आपको आ जाएं। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। आपको पहला दिया गया है कि वर्ग समीकरण में ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी बराबर जीरो का विविक्त कर डी बराबर खाली स्थान है। तो खाली स्थान में आपको क्या भरना है, तो देखो विविक्त कर होता है बी वर्ग माइनस चार ए सी, तो आप यहाँ पे भर देना बी वर्ग माइनस चार ए सी। अगला दिया गया है कि समांतर श्रेणी के किसी पद का उसके पूर्ववर्ती पद में अंतर क्या कहलाता है। तो देखो समांतर श्रेणी जब भी होती है तो उसका प्रथम पद और उसके पहले का जो पद होता है, यानी कि कोई भी पद है उसके पहले के पद को जब घटा देते हैं तो सार्व अंतर कहलाता है। तो यहाँ पे आपको भरना है सार्व अंतर। क्या भरना है? सार्व अंतर। अगला है सर्वांगसम त्रिभुज खालिस्तान होते हैं। तो सर्वांगसम त्रिभुज जो होते हैं वो समरूप होते हैं, तो यहाँ पे आपको भर देना है समरूप होते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्त स्थान है, आपको अच्छे से कर लेना है ये। इसके बाद है चौथा है कि किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे खालिस्तान बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। तो प्रतिच्छेद करने की जब भी बात आएगी तो कितने बिंदुओं पे किसी वृत्त की स्पर्श रेखा स्पर्श करेगी जो उसे कितने बिंदुओं पर मिलेगी, तो स्पर्श रेखा केवल एक बिंदु पर मिलती है। तो आपको यहाँ पे लिख देना है कि स्पर्श रेखा केवल एक बिंदु पर ही मिलेगी। अगला है कि त्रिज्यखंड की संगत चाप की माप उस चाप की खाली स्थान कहलाती है। तो यहाँ पे त्रिज्यखंड पूछा गया है और चाप की माप पूछी गई है, तो उस चाप की लंबाई कहलाती है। तो यहाँ पे आपको भर देना है लंबाई कहलाती है। अगला है कि किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग खाली स्थान है। तो कोई भी प्रयोग हम करते हैं उसकी सभी घटनाओं की जो प्रायिकता होती है उनका योग एक माना जाता है। तो यहाँ पे आपको एक भर देना है। तो ये महत्वपूर्ण रिक्त स्थान है। इसके अलावा ये सत्य असत्य भी आपको अच्छे से देख लेना है कि प्रत्येक प्राकृत संख्या पूर्ण संख्या होती है। क्या ये सही है कि प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है? तो आंसर है हाँ, बिल्कुल सत्य है। कोई भी जैसे दो है तो वो प्राकृत संख्या भी है और एक पूर्ण संख्या भी है। आगे देखिए, जैसे कि प्राकृत संख्या के अंतर्गत एक आता है तो एक प्राकृत संख्या भी है और पूर्ण संख्या भी है। अगला है कि प्रत्येक पूर्णांक प्राकृत संख्या होती है। क्या प्रत्येक पूर्णांक की बात हो रही है? तो इसका आंसर होगा असत्य। प्रत्येक पूर्णांक प्राकृत संख्या नहीं हो सकती क्योंकि जीरो भी एक पूर्णांक है, माइनस वन भी एक पूर्णांक है, भले ही ऋणात्मक पूर्णांक है लेकिन वो प्राकृत संख्या तो नहीं होती। तो यहाँ पे आपको असत्य बनना है, यानी पहला सत्य है दूसरा असत्य है। अब है प्रत्येक परिमेय संख्या वास्तविक संख्या होती है, बताना है। बिल्कुल ये तो सत्य है।
अगला है प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय संख्या होती है, तो इसको बताना है कि ये असत्य है। इसके बाद है प्रत्येक पूर्णांक को p बटे q के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, जहां p और q कोई पूर्णांक है, q बराबर नहीं है जीरो, तो ये सत्य हो जाएगा। अगला है करणी दो एक परिमेय संख्या है, तो ये असत्य है, क्योंकि करणी जिस भी संख्या के ऊपर करणी लगी होती है, मतलब कोई भी संख्या है उसके ऊपर अंडर रूट है और अगर उसका वर्गमूल नहीं निकलता है तो वो एक अपरिमेय संख्या होती है। लेकिन यहाँ पे तो लिखा है कि करणी दो एक परिमेय संख्या है, तो ये पूरी तरीके से असत्य हो जाएगा। तो मैंने आपको सत्य असत्य बताए, अब इसको अच्छे से कर लीजिएगा। सत्य असत्य बता दिए, रिक्त स्थान बताना है अब आपको। और इसके अलावा मैंने आपको जो बताया है वो अच्छे से एक शब्द वाक्य में उत्तर भी मैंने आपको बताया है, वो भी अच्छे से कर लेना है, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये आपको वीडियो हेल्प करेगा। इसके अलावा और भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए ला रहा हूँ, तो वो जल्दी से देखते रहिएगा, ताकि आपका जो 13 फरवरी को पेपर होने वाला है वो बहुत ही बेस्ट जाए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.